वाहिगुरु जी का खाल साश वाहिगुरु जी की फते स्टार कैनेडा टीवी देख रहे सारे ही दर्शकांदा मेरे वल्लों हर्मन प्रीत सेंग वल्लों स्वागत है दवाली दवाली नो ओधनाता हर वर्ग दे लोग मनाओ देने पर आज जसी गाल करांगे सिक इतिहास देवेचे दवाली दी की महांता है मैं शुरुआत करांगा पाई गुर्दास जी दे बूलनाता हूँ दल पंजन गुर सूर मा बडेयो दा बहुप पर पकारी बंदी छोड दिवस यानी मुक्ती दा दिवस बंदी छोड दिवस सेक संगत वल्लों असूदे मही नेविच मनाया जानदा इस दिन मीरी पीरी दे मालक साहिबे कमाल तानशीरी गुरु हारगोबिन पाश्या जी गवाली अर्दे किले विचो बवंजा राजियानू रिहा करवा के अंबर सर आई सी उन्ना दे आउन दी खुशी दे वेच लोकाने देसी के ओदे दिवे बाले अते खुशी मनायी सी शिरी दर बार सहाबंदर दीप मालावी किती गई सी पारुपकार दी मूरत छे में पाश्या श्रीर पकोदा हस्ट पुश्ट सानी पर आत्मा पकोँ मी महाबली योदे सन आप जी दा जनम माता गंगा जी दी कुखों 15 जून 1595 मेनू वडाली विखे होया आप जी दे पिता शहीदा दे सर्ताज नाम दे बोहित तान तन शिरी गुरु अर्जन देव जी सन जिना दी शहादत ने सेक्ट जगत दिया नीहां दुनिया वेच होर भी मजबूत कर देतिया उनना दी शांत में शहादत तो बाद छे में पाशा श्री गुरु हार गोविंध पाशा तकते आसीन होई दो तलवारा पहिनिया एक मिरी दी एक पीरी दी क्योंकि गुरु साब जान दे सन जी दे कोले सत्ता हुन दिया ओदे कोले सच नी हुन दा ते जी दे कोले सच हुंदा ओदे कोले सत्ता नी हुंदी जिन्यामी कॉमा हुण तक दबके रहियाने और मिट गईयाने गुरू साहब एक निडर कॉम बनाणा चौँदे सन पूरे संसार देवेच गल्ला हुण लगिया कि संत ने हुण तलवार चक लईया गुरू साहब ने अपनी जिन्दगी देवेच पांच जंगा लड़िया बाज अते ताज दी गल्लवी गुरू हर गोबिन पाश्यां तो शुरू हुन दिया गुरू साहब दे पांच पुत्तर अते 31 सन गुरू साहब दाव्या बिब्बी नान की जिदे नल 1599 विन होया माता गंगा जी नू पुत्तर दी दात पिर्थी चांद दी पत्नी दे कोडों माता गंगा जी नू पुत्तर ना होनते जदो नित उलंबे मिलन लगे ता माता गंगा जी ने गुरू अर्जन देव जी पास जा बेंती की ती गुरू साहब ने फरमाया साटे कोडे जोवी है सब सिक संगत लेई है सिक जगत दा है जे तुसी दात लेणी है ता बीड का अर्विच सेवा कार रहे महापुर्ख बाबा बुड़ा जी पास जा के मंगो उना दी सेवा करो अते उना तो वर प्रापत करो अगले देन माता गंगा जी पूरा लाम लशकर लेके बीड सा पहुंचे उस वेड़े बाबा बुड़ा जी हाडवा रहे सी को उड़या दिया टापा नल खेतां में चिप कम कर दे बल्द डर जान देने ते बाबा बुड़ा जी नाल खड़े हो एक सेवादार नो पूछ देने पला कौन है ता सेवादार बुलिया गुरू के महल आ रहे ने बाबा जी सुबा आवकी बचन कीता गुरू के महला नुकादिया पा जड़ा पईया ने जो शैर छट एदर नू आ रहे ने ईनी गाल सुनके माता गंगा जी करे परता ये ते सारी विथया गुरू अर्जन देव जी नू आसनाई गुरू अर्जन देव जी मुस्कराए ये ते कहा तुसी निमरता नाल नहीं ग Rubain तुसी ता हंकार नाल लाय गए खोद अपने हत्थी परशादा त्यार करके बाबा बुड़ा जी ली लाके जाओ अगले दिन माता गंगा जी ने आप हत्थी परशादा त्यार कीता अते बाबा बुड़ा जी ली बड़ी निमरता दे नाल लाके गए ज़ाद बीड का रवेच पहुंचे ता बाबा बुड़ा जी हालवा रहे सी माता जीनु परशादा लेओंदा वेख के बुले बड़ी पुख लगी है मामा बिना पुत्रां दी कोई सार नी लेंदा उस वेले असमान देवेच बिजली कडक रही सी बदल गर्ज रहे सी मुक्की देनल गंडे इनु पान दे होई बाबा जी ने बचन कीता ऐसा महाबली योदा पुत्तर जनमेंगा जो दुश्मना दे सिर्पननेंगा दो तलवारां ग्रहन करेगा अते महाबली सूर्मा खवाएगा बाल अवस्था देवेच साहिब शिरीगुरु हार्गोबिन जीते होई हमले आंदा जिकर पिर्थी चांद जोकी साहिब एक कमाल शिरीगुरु हार्गोबिन पास्चा जीदा रिष्टे वजो ताया भी लागदा सी ओदे वल्लों गुरु साहब उत्ते बड़े हमले किते गए पहला हमला एक दाई वल्लों किता गया पिर्थी चांद ने एक दाई नू दो दुत्ते जहर लवाके गुरु साहब नू देन लई किया पर जहर इना खतरनाक सी कि ओदाई खोदी मर गई दूजी वार एक सपेरे दा सहरा ले आ गया सपेरे नू सप छड़न ली किया जद गुरु जी खेड रहे सन पर मेरे जानी जान सात्गुरु खेड़े खेड़े सप दे नेड़े आ गये ते सप नू संगीयों फड़ लिया ते संगी कोठ देती ती जी वार दहीं दे विचेक बमन दे वलनों जैर पवाकेवी गुरु जी नू देन दा यतन किता गया पर मेरे पीरी पीरी दे मालक जानी जान सत्गुरु ने ओवी ना खादा अते बमन दी एक दौरा पैननन मौत हो गई मेरा दाता बंदी छोड है शीरी गुरु हरगोबिन पाश्या दे दो तलवारा पैनन तो बाद आप जी ने अकाल तक्त दी सिर्जना किती अते लोगड़ दी उसारी भी शुरू कर देती गुरु साहब ने संक्तानू दर्शन ले याउंदे समय चंगी नसल दे कोड़े अते शस्तर ल्याउन ली भी आग्या देती अन खीले गबुरु आदी फौज तियार करके उनानू जंगले सिखलाई देनी शुरू कर देती गई लोगड़ किले दी स्थापना मी उस वेड़े मकमड हो चुकी सी गुरु कारदे विरोधिया ने शीरी गुरु हरगो बिन पाश्या जी दे विरोध जहांगीर दे कानपर ने शुरू कर देते अते गुरू हरगो बिन पाशा नू पंजाब दे वेच बगाबत फैलान दे दोश वेच गिर्फतार कर लिया गया अते गवाली अर्दे किले वेच नजर बंद कर देता गया जित्थे की पहला तो ही बवंजा, राजपूत, राजे कैदसन गुरू साहब दे पहुंचन नाड गवाली अर्दे केले वेच दोमें वेड़े कीरतन होन लगा अते राबदे कार्दी गाल होन लगी ओधर दुझे पासे दरबार साहब वेच सिक संकतां दा गुरू हरगो बिन पाशा तो बिना बहुत बुरा हाल सी ओधर सिखांदा एक जथा बाबा बुड़ा जी दी अगवाई दे वेच गवाली अर्दे लेग गुरू साहब दे दर्शन कर ली रवाना होया अते जदो गवाली अर्दे पहुंचे ता उना नो गुरू साहब नो मिलन दी इजाजत ना देती गई ओधर दूजे पासे जहांगीर बादशा बहुत बिमार हो गया दवादारू बहुत कीती पर कितों में इलाज ना हो सक्या जहांगीर दी पत्नी ने साही मियामीर जी गोड़े पहुंच कीती अते कहा की तुसी गुरू का अर्दे बंदेो तुसी जहांगीर बादशा ली अर्दास करो साही मियामीर जी गुसे वे चाए अते कहा तुसी रबनुता केले अंदर कैद कीता होया हुण मैं अर्दास की दे अग्ये करा इनी गाल सुनके जहांगीर बादशा ने शिरीगुरू हारगोबिन पादशा जी दी रहाईदे हुकम जारी कर देते जदो रहाईदे हुकम गवाली अर पहुंचे तां शिरीगुरू हारगोबिन पादशा ने एकल्ले किला छड़नतों मना कर देता अते बवंजा राजयां दी रिहाई दी गलवी किती जहांगीर बादशा एगाल जानदा सी कि जे यो बवंजा राजपूत राजया नू छटड़ा है ता उस दे राजवेच बगावत दा ख़दशा है इससे करके जहांगीर बादशा ने दुबारा फिर हुकम जारी किता कि जिनने राजे गुरु साब दा चोड़ा पकड़के किले अंदरों बाहर निकल सकते हन और निकल जान उन्या नू मैं जान देवांगा गुरु साब सब जानी जान सन अते गुरु पिता ने बवन्जा कलियां वाला चोड़ा सवाया बवन्जा कलियां वाले चोड़े नू पकड़के सारे दे सारे राजपूत राजे के ले अंदरों बाहर आ गए अते सत्गुरुनू बंदी छोड बंदी छोड दे नाम नाल पुकारन लगे। गुरु साब वलो लडियां गईयां जंगां दा जिकर। जंगां किसे भी कौम दे लई बहुत माइने रख दियाने। क्योंकि जंगाई हुदियां ने जिना दे करके कौमा दा अगेनू नावदला। शीरी गुरु हार गोबिंद पाशाने थे पांज जंगां लडियांने। पर जडरी सब तो पहली जंग शीरी गुरु हार गोबिंद पाशाने लडि ऐसी अंबर साथ जंग, जी दे वेच मखलस खां दे नड़ गुरु साब दा मकाब्डा हुंदा मखलस खां लहार दा एक सूबेदार जी दा बाज शीरी गुरु हरगोबिन पास्जा जी दे गोटो ते बेठा तम्मा खा रहे आ तम्मा शामदी खराक नू कहा जन्दा शाम दी खराक बाज गुरु साब दे गोटुते बेठा खा रहा है ते गुरु साब ओधियां अखां दे विच अडोल चित होके आउन वाड़े पविखदा शुब चिंतन कार रहेने अईने नू मखलस खांदा सुनेहा आजानदा जानता बाज मोड़ देओ जान फिर जंगले तियार रहो पर मेरे गुरु पाशा अडोल चित होए बाज दियां अखांदे विच वेखदे रहें देने अईने नू एक समझा उता वाजी दी आवाज उठ दिया है गुरु जी बाज मोड़ देने हैं एक पंची पिछे कादा लड़ना पर गुरु साब फिर भी जुप रहे अते मुस्करा पए फिर गर्ज के बोले तिन को बाज नहीं अब देना राज ताज तिन से सब है लेना एथेगे बाज दी नी एथेगे राज ते ताज दिया मुखलस खानू बाज देन तो मना करदता गया दो दिन तक अंबर सर देवेच कमासान योद्ध होया अते दूसरे देन मुखलस खान ता सिर गुरु साबने तड़नानों अलग कर दता गुरु साबने अपनी सेवा, सिमरन, सियानप, सतकार, उपकार, निमर्ता अते शांत सुबा आवर के गुण पिता शिरी गुरु रामदास जी कोड़ों विर्से विच प्रापत होए। आप जी दे नाना जी, गुरु अमरदास जी, आप जी नू दोहिता बाणी का बोहिता कहा कर दे सन। उथे ही पटा ने आप जी दी उपमवेच बाणी मेच लिखे आए, तै जनमत गुर्मत ब्रह्म पच्छानेयां। आप जी ने तरम निर्पक्ता दे सिदा अंतनु साकार कीता। समेदा बादशा जहांगीर एक कटड़ बादशा सी, जेस दे इर्दगिर्द सेख तरम तो इर्खा करनवालेयां दी पीड हमेशा बणी रहें दी सी, उनना तो गुरु साहब दी वाद रही सोबा देख नहीं सी हो रही। चन्दू वर्गे लोका ने गुरु जी उपर इलजाम लगाके कैद करवार दिता अते मुकदमा चलाया गया। बाल हरगोबिन जीनू बाबा बुड़ा जी वल्लों गुर्ता गदी ते आसीन किता गया। जित्थे कीरतन विच सानू रबाब शिरीगुरु नानक देव जी वल्लों मिली ओथे शिरीगुरु हरगोबिन पाश्या ने सानू नगारा भी देता। जित्थे हरमंदर सहाविच आसा की वारदा कीरतन होंदा सी ओथे चानू अकाल तक्तवी शिरीगुरु हर्गोबिन पाश्चा ने फैसले लई दिता गुर्टा गदी ते बैठन विले शिरीगुरु हर्गोबिन पाश्चा ने दो तलवारा गरहन कीतिया एक मीरी दी एक पीरी दी शब्द मीरी मीर तो बनेया है असल चशब्द है अमर अमर तो बनेया है शब्द अमीर अमीर तो शब्द बनेया है मीर अते मीर तो शब्द बनदा है मीरी मीरी शबद दा अर्थ है बादशाहत गुरु नानक देव जी दा शबद है कहे नानक सुन बाबर मीर मीरी दी तलवार आप जीनु बाबा बुड़ा जी ने पहनाई ऐधे एक कथन मी आउद है दो तलवारा पैनियां एक मीरी दी, एक पीरी दी एक अजमत दी, एक राज दी एक रखी करे वजीर दी मीरी यते पीरी दा एक सिदानत है तरमते सियासत दा सिदानत मेरा सत्गुर बंदी छोड है बंदी छोड दीवस ना केवल सिक संगत वलों बलकी होर भी तरमा वलों एक जट होके शिरी दरबार साहब अंदर नत मस्तक होके मनाया जान्दा एतिहार सानू एक जट होके रैन दी प्रेरना दिन्दा गुरू साहब दा जीवन बड़ा ही अलाकक अते शांत मई अते नाली नाल निडरता वाड़ा वी रेया सानू लोड उन आदे जीवन तो सेद लाके अगे वदन दी आओ इस दिवसनू राड मिलके मनाये अते गुरू साहब दियां खुशियां प्रापत करिये वाहिगुरू जी का खालसा श्री वाहिगुरू जी की फते झालसा